नमस्कार, हमारी खास पेशकश हम भी हैं होड़ में में आपका स्वागत है। मैं हूं Manoj Joshi. आज हम बात करेंगे इस कड़ी में दुनिया की नंबर एक महिला wrestler Vinesh Phogat की, जो तिरपन किलोग्राम वर्ग में टोक्यो ओलंपिक खेलों में शिरकत करने जा रही हैं। वैसे रियो ओलंपिक में भी उन्होंने शिरकत की थी और रियो ओलंपिक का जो उनका सफ़र था ना, वो बहुत ही अजीबोगरीब था, क्योंकि पहले तो उनका रोमानियाई पहलवान से मुकाबला हुआ, बेहतरीन मुकाबला था, तकनीकी दक्षता के आधार पर वो उस मुकाबले में विजयी रही। और अगर हम देखें तो उसके बाद जो दूसरा मुकाबला था वो था चीन की सुन यनान से उनका वो मुकाबला था, और चीन की सुन यनान के साथ उस मुकाबले में चीन की सुन यनान तो उन्हें नहीं हरा पाई, लेकिन इंजरी ने उनको ज़रूर पटकनी दे दी थी उस मुकाबले में। तो उसके बाद उनका घुटना जो है विपरीत दिशा में मुड़ गया था और घुटना मुड़ने के फलस्वरूप उनको जो है वॉकओवर देना पड़ा अपनी अपोनेंट को, और बहुत ही अनफॉर्चुनेट स्थिति में उनको रुखसत होना पड़ा था उस प्रतियोगिता से। और वही सुन जनान जब भारत आई, प्रो रेसलिंग लीग में वो खेली, तो प्रो रेसलिंग लीग में दो मौकों पर इनका मुकाबला हुआ और दोनों ही बार Vinesh Phogat को उन्होंने पटकनी दी और साबित कर दिया कि वो जो मुकाबला नहीं हो पाया था इंजरी की वजह से, अगर होता तो वही जीतती। और जब 2018 के ड्रॉ सामने आए, जी हाँ मैं एशियाई खेलों के ड्रॉ की बात कर रहा हूं, तो भारतीय खेमे के या भारतीय कुश्ती प्रेमियों के मुंह लटक गए थे, मुरझा गए थे कि उस सुन जनान से उनका पहला ही मुकाबला पड़ रहा है एशियाई खेलों में, जो लंबी लंबे समय से कड़ी मेहनत कर रही थी Vinesh Phogat, लेकिन मौके पर चौका लगाना जानती हैं Vinesh Phogat, और उन्होंने बहुत ही वन साइडेड वन साइडेड अंदाज में, एक तरफा अंदाज में धो डाला था अपनी अपोनेंट सुन जनान को, और अपनी प्रतिभा का उन्होंने लोहा मनवाया था। ना सिर्फ एशियाई खेलों में उन्होंने स्वर्ण पदक जीता, बल्कि उसके बाद कॉमनवेल्थ गेम्स में भी उन्होंने स्वर्णिम सफलता हासिल की। अगर उनकी सफलताओं की अगर आप कहानी देखेंगे तो उस वो भी बहुत ही विचित्र है। 2021 में तीन कॉम्पिटिशन्स में वो उतरी हैं तो और तीनों ही बार उन्होंने स्वर्णिम सफलता हासिल की, चाहे वो रोम रैंकिंग टूर्नामेंट हो, चाहे वो पोलैंड ओपन रैंकिंग टूर्नामेंट हो, चाहे Asian championship हो, तीनों में स्वर्णिम सफलता उनके नाम रही है। और अगर हम देखें 2020 में, यानी पिछले साल लॉकडाउन का सारा मौसम था, सारा माहौल ही बिल्कुल अलग था, और उस माहौल में भी दो कॉम्पिटिशन्स में वो उतरी Asian championship में, जहां कांस्य पदक उन्हें हासिल हुआ, और रोम रैंकिंग टूर्नामेंट में उनके नाम स्वर्ण पदक रहा, यानी पिछले पांच मुकाबलों में चार में स्वर्ण पदक उनके गले में झूल रहा था। और अगर हम पिछले बारह कॉम्पिटिशन्स को देखें, बारह मुकाबलों को देखें, तो बारह में से नौ मुकाबलों में स्वर्णिम सफलता इस दिलेर महिला के नाम रही, इस धाकड़ गर्ल के नाम रही। और उसके बाद एक मौके पर उन्हें सिल्वर मेडल हासिल हुआ और दो मौकों पर उन्हें कांस्य पदक से संतोष करना पड़ा। तो ये है विनेश का पूरा करियर ग्राफ। और अगर हम उनके रियो ओलंपिक खेलों के अगर हम कॉम्पिटिटर्स को देखेंगे, रियो ओलंपिक एक ऐसा आयोजन था जहां पर आ, इन्होंने जहां भाग लिया था, देखते हैं कि उसमें कितनी ऐसी प्रतियोगी हैं जिन्होंने जिनके नाम कोई पदक भी रहे हैं। अगर आप देखेंगे तो हेलन मोरालिस, जिन्होंने ओलंपिक चैंपियन भी रही, वर्ल्ड चैंपियन भी रही, और साउरी योशिदा जो कि लिविंग लीजेंड हैं जापान की, जिनके नाम 12 स्वर्ण पदक रहे हैं वर्ल्ड चैंपियनशिप में, और उनको शिकस्त दी थी हेलन मोरालिस ने। और Helen Maroulis pro wrestling league में भारत में भी आई थी, जहां पूजा ढांडा ने उन्हें एक बार नहीं दो बार पराजित किया था। नतालिया सिनिशिन ये क्वालिफाई नहीं कर पाई है अजरबैजान की ओर से। अजरबैजान की ओर से तिरपन किलोग्राम में कोई भी एंट्री नहीं होगी। और अगर हम सोफिया मेटसन की बात करें, स्वीडन की हैं, 2009 की वर्ल्ड चैंपियन है ये, और उसके बाद इन्होंने साउरी योशिदा के सामने इनकी एक नहीं चली थी सोफिया मेटसन की, और जिसके फलस्वरूप इस wrestler के साथ नूर सुल्तान में, जी हाँ मैं बात कर रहा हूं कजाकिस्तान के शहर नूर सुल्तान में वर्ल्ड चैंपियनशिप में इनका मुकाबला हुआ था, पहला ही मुकाबला था, तब भी लगा था कि ड्रॉ इनका बहुत मुश्किल आया है, बहुत ही अनुभवी पहलवान से इनका मुकाबला होने जा रहा है, लेकिन वहां पर भी इन्होंने शिकस्त दी तेरह शून्य के अंतर से। तेरह शून्य यानी टेक्निकल सुपेरियरिटी इसे कहते हैं, दस शून्य का जब अंतर हो जाता है तो मुकाबले को रुकवा दिया जाता है, और वही कुछ हुआ था, सोफिया मैटसन को वो हराने में कामयाब हो गई थी। अगर हम कुल मिलाकर उनका प्रदर्शन देखें, इस बार का प्रदर्शन देखें कि Tokyo Olympics खेलों में कौन-कौन सी कंपटीटर्स होंगी इस बार, तो ये भी बहुत ही विचित्र रहेगा, ये भी जानना बहुत ही जरूरी रहेगा कि किन-किन कॉम्पिटिटर्स से उनका मुकाबला हो सकता है इस बार। और अगर हम देखें तो Mayu Mukaida, जी हाँ Mayu Mukaida Japan से ताल्लुक रखती हैं, और इनसे तीन बार इनके मुकाबले हुए हैं और तीनों बार Mayu Mukaida विजयी रही हैं और तीनों बार उन्होंने हराया है Vinesh Phogat को। और वो 2017 की वर्ल्ड चैंपियनशिप थी जहां मायू ने मुकाबला जीता था वन साइडेड, एक अन्य Asian championship में हराया, वर्ल्ड चैंपियनशिप में हराया 2019 में जहां Vinesh Phogat ने क्वालिफाई किया था ओलंपिक खेलों के लिए। पांग कियान के साथ जो कि चीन से ताल्लुक रखती हैं, इनके साथ चार कंपटीशन हुए, चार मुकाबले हुए, दो में आ, पांग कियान जीती और दो में Vinesh Phogat विजयी रही। उसके बाद मारिया प्रोवोलार्की, ये ग्रीस की हैं, इन्होंने इनको इनका मुकाबला हुआ था पिछली बार विनेश की बहन बबीता से, बबीता ने इनको पराजित किया था। और वर्ल्ड चैंपियनशिप जब हुई थी तो कांस्य पदक का मुकाबला था, मुझे याद है मैं उसको कवर कर रहा था अपने संस्थान के लिए, India News के लिए, तो वहां पर कजाकिस्तान के शहर नूर सुल्तान में मारिया को हराकर कांस्य पदक जीता था, ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया था Vinesh Phogat ने। रोक्साना जसीना के साथ उनका कोई मुकाबला हुआ नहीं है। लुइसा की अगर हम बात करें तो लुइसा के साथ भी उनका कोई मुकाबला नहीं हुआ है। और ये है अब तक की स्थिति। और इसके अलावा हम और कॉम्पिटिटर्स की बात करें, और कॉम्पिटिटर्स जो हैं वो भी बहुत ही विलक्षण हैं और उनका प्रदर्शन जो है वो देखना बहुत दिलचस्प रहेगा। लियाना मोंटेरा, जी हाँ लियाना मोंटेरा जो है क्यूबा से ताल्लुक रखती हैं, उनसे उनका पाला नहीं पड़ा है। सोफिया मैटसन, जैसा कि मैंने बताया कि पिछली बार वर्ल्ड चैंपियनशिप में विनेश ने इनको पराजित किया था। वानेसा कोलाजिंस्काया बेलारूस की हैं, 2017 की वर्ल्ड चैंपियन है, इनसे दो मुकाबले हुए हैं, एक प्रो रेसलिंग लीग में हुआ, एक यूक्रेन में हुआ, और यूक्रेन ओपन में इन्होंने विनेश ने उनको पराजित किया था और उसके अलावा प्रो रेसलिंग लीग में भी Vinesh Phogat वानेसा को हराकर अपनी श्रेष्ठता का लोहा मनवाने में कामयाब रही थी। उसके अलावा बात ओरिची ओचिरिन मंगोलिया की हैं, इनसे अभी इनका मुकाबला होना है और रूस की ओल्गा खोरोशेवा ये भी वर्ल्ड चैंपियनशिप की मेडलिस्ट हैं। तो इस तरह से मुकाबले बहुत ही टफ रहने वाले हैं, बहुत ही संघर्षपूर्ण रहने वाले हैं, क्योंकि इनके जो टोटल 16 प्रतियोगी इसमें शिरकत कर रहे हैं और उन 16 प्रतियोगियों में यहाँ ये भी देखना दिलचस्प होगा कि किनको वो शिकस्त देती हैं, किनसे वो शिकस्त खाती हैं, क्योंकि वो बहुत ठंडे दिमाग से उन्हें लड़ना पड़ेगा। और जब से हंगरी के कोच आए हैं तब से उनके खेल में विलक्षण सुधार हुआ है, बहुत परिवर्तन आए हैं। पहले ओवर कॉन्फिडेंस की शिकार हो जाया करती थी, शायद इसीलिए वो सुंजनान से दो बार हारी भी हैं, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस से उन्हें बचना होगा। और मैं समझता हूँ ग्राउंड रेसलिंग थोड़ी सी वीक थी, लेकिन उसमें बहुत सुधार किया है उन्होंने और खासकर हंगरी में रही हैं, बहुत ज़्यादा समय उनका पिछले तीन चार सालों में हंगरी में बीता है। और अगर हम देखेंगे तो ये प्रो रेसलिंग लीग में जो मैंने वानेसा का जिक्र किया, ये वानेसा का वानेसा के साथ उनका ये मुकाबला चल रहा है प्रो रेसलिंग लीग का, जिसमें Vinesh Phogat ने पराजित किया था वानेसा को। बहुत ही सहजता के साथ ये डबल लेग अटैक करती हैं, साइड से लेग अटैक करती हैं और बगल डूब करती हैं। ये सब उनकी खूबियां जो हैं उन्हें बाकी अन्य प्रतियोगियों से बिल्कुल अलग साबित करती हैं, ये सारी खूबियां। और अगर आप डेट जो हैं, तारीखें जो हैं वो याद कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, क्योंकि पाँच तारीख को Vinesh Phogat उतरेंगी टोक्यो के मुकाबले में और वहाँ सेमीफाइनल तक के मुकाबले होंगे। और उसके बाद जो फाइनल मुकाबला होगा, यानी स्वर्ण पदक के लिए जो मुकाबला होगा या कांस्य पदक के लिए जो मुकाबला होगा, वो अगले दिन यानी छह तारीख को होगा। छह तारीख को आपको याद होगा छह अगस्त की त्रासदी नागासाकी वाली। खैर बहरहाल उसको बिल्कुल मान्यताओं को बदलना चाहेंगी Vinesh Phogat और उस दिन कोई ना कोई पदक उनके गले में जरूर झूल रहा होगा। हम India News परिवार की ओर से उन्हें शुभकामनाएं देते हैं कि निश्चित तौर पर Vinesh Phogat की जो चार साल की मेहनत है और वो जो टीस है पिछले ओलंपिक खेलों की, उसको वो दूर करने में कामयाब रहें और कोई ना कोई पदक जरूर हासिल करें। नमस्कार।